विल्कम पेक टू ईइंट लश्न गया नेगाट कंट आपक, क्या dalej करें खे आप के बता दें कि इंगा क्या ठाप कोशनों को ज्यासान ज्यादा से ज्यादा करें क्यों की अगोडी जाधा से घाप कोशनों का ही पैटर्ण अपके एक्षान वो सभी कारण की बज़े से कोशन गलत होना मतलब जो परसंटेज गलत होने का वो कम हो जाएगा तो चलिए श्टार्ट करते हैं आज का सेसन उसी मौटिवेशन कोड के साथ जो आपको उटचाफान रखेगा तता और उसे वेटा तताला कने के प्रेवित करता रहेगा क्योंक करें आज करुषक जाने तो याद राखेगा पर पर नहीं रखेगा पनस्पत ये मौटि में जानतु कोशिवेशन पर ने तो Jeep krijhANा रखेगा केंदर थतत जीवतर भी समालूप से पायाता है अस्ति कोशिकाओं का आकार होता है तो अन्यमित होता है इनका जो आकार है वो कैसा होता है तो यह आप बताएंगे कि यह कैसा होता है तो यह अन्यमित होता है अन्य कोशिकाओं के मिलने से बनने वाली सनचना क्या कहलाते है तो यह कहते हैं विक्षित होने वाली को तंत्र या संस्तान कहते हैं एक उतक को दूसरे उतक से अथवा एक अंग को दूसरे अंग से जोडने का कारी करते हैं तो वो कौन करते हैं तो वो है संयोजी उतक करते हैं एक उतक को दूसरे उतक से एक हम को दूसरे एंग से जोड़ने का कार्ण करता है तो सही हो जी उतक करते हैं नियूरॉन यहाँ पर बात की जाए नियूरॉन किस तंत्र की कोशिका है तो तंत्र का तंत्र की कोशिका है नियूरॉन चलिए तो नेक्स कोशन देखते हैं यह केलस्यम लीज़े क्योंकि हड्डियों का निर्माड केलस्यम की वज़ा से होता है एक वयसक्व्यक्ति की दिटी की हड्डि में कुल कशेरुकाई होती है तो वह होती है पकसलियों की बात हो जाए तो पर कंदुक खलका संदी पाई जाती है कुला तोट गया याद रखेंगे यहाँ पर कंदुक कलका संदी पाई जाती है पूरी कीडिया आपको मारे टेलीगाम अवैल वैल हो जाएगी कंकालता तो अप्योगी है क्यों कि यह किया कराता है वह सरीर को आकरती अभवम सरेट सब्राइब करता है चलिए नर्ट कोशन देखते है जो रहेगा क्या रहेगा उप्योग सब्ही कि डिखते हैं अचल संदी संदी सारीर मैं कहाँ पाइजाती अचल संदी कहा अपढ़ गया तो कपाल जो होता है यानि आपकी जो खुपड़े होती है उसमें क्या है अच्छल संदी पाईश आती है अच्छल संदी नहीं होती है मानव सरीर में लगवग कुल कितनी पेशियां होती है तो मानव सरीर में लगवग पूछा जा रहा है तो ये 600 होती है हिर्दय बना है तो हिदय कैसे बना हिदय पेशी द्वारावाई हिदय हिदय का निर्माल हिदय पेशी ही करेगी जो पेसियां व्यक्ति की इच्छा नुसार कारिकरती उन्हें कहते हैं इच्छ पेसि चिक है जो इच्छा नुसार कारिकरती है वो इच्छ पेसि है जो मतलब आपकी कंट्रॉल में नहीं है याद रखिएगा वो इच्छ पेसि हो जाती है मनुश्य के मुख में कितनी लार गरंतियां होती है मुश्ट इंपोर्टेंट है तो छे होती है लार रस में कौन सा कीड़वन यानि एंजाइम पाया जाता है कीड़वन बोला जाता है एंजाइम को तो ये टाइलिन पाया जाता है लार में टालेन नाम का एंजायम किस रसमे पाय जाता है या ठालेन कहां पे पाय जाता है तो भी याद रखेंगे मुommy या लार में पाय जाता है ऑप्शन मूवी हो सकता है चलिए डानधातों को मजबूत करने वाला तत्व कौनसा है तो दानתों को अगर मजबूत कौन करेगा तो कैल्सियम करेगी इसलिए हर व्यक्ति के लिए कैल्सियम हो इंपोटेंट है अमासे में से श्रावित होता है तो हाइड्रोक्लोरिक आमल श्रावित होता है बहुत बार पूछा जा चुका है हाइड्रोकलोरिक अमल जो है वो अमासे से रावित होता है निम्ने कितमें से कौन सा पाचन तंत्र का अंग नहीं है तो यहां पे जो पाचन तंत्र में सहयोग करते हैं वो सभी कौन है अहा नाल अगनासे छुटी आथबट, फेंपड़ा क्या है फेंपड़ा पाचन तंत का तो पूछा जा रहा है तो वह रहेगा फैंफडा याद रखेंगे चली आहनल का भाग नहीं है तो आमासे पकवासे और यहां पे छोटी आत और क्या नहीं है पूछा जा रहा है तो वह अगनासे नहीं है अहनल का भाग याद रखेंगा मुह में कितनी जोड़ी लार गंतियां पाई जाती है तो तीन जोड़ी मुह में लार गंतियां पाई जाती है रेनिन नामक एंजाम में जो अमासरे में बनता है तो वो क्या होता है रेनिन क्या करता है तो दूद को फार कर उसकी प्रोटीन को अलग करता है रेनिन क्या करता है दूद को फार कर उसकी जो प्रोटीन है उसको अलग कर देता है चले नश कोशन देखते है कार्वोहर्टेट के अधिक सेवन करने से कौन सा रोग होता है तो यहाँ पर मदुम है नामक रोग कार्वोहर्टेट के अधिक सेवन करने से हो जाता है कौन सा विटामिन बसा में गुलन सेल है तो यहाँ पर जो विटामिन बनेगा वो क्या बनेगा विटामिन वी बसा में गुलन सील है कौन सा विटामिन जल में गुलन सील है तो विटामिन भी क्या है जल में गुलन सील है यहाँ पे कुछ गरबड़ है पैटर्न में देखी यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि कौन सा विटामिन जल में गुलन सील है कौन सा विटामिन बसा में गुलंसील है आपको पता देखे कभी कभी कोश्चन का नेचर इस तरह से होता है यहां पर देखे है अग्जाम में भी यही हो जाता है कि नहीं दे रखा है तो यह फिर आप्शन के अकॉर्डिक बिल्कुल सही है कौन सा विटामिन बसा में गुलंसील नहीं है यानि वो बसा में गुलंसील नहीं है जल में गुलंसील है तो फिर राइट हो जाता है विटामिन बी इस तरह यहां पर कौन सा विटामिन जल में गुलंसील है तो विटामिन बी इस तरह से नहीं पढ़ने से कभी कभी हमारे कुशन गलत हो जाते है द्यार रखेगा शूरी की किरोणों से प्राप्त होता है तो विटामिन D शूरी की किरोणों से प्राप्त होता है अगर इस तरह से भी कुशन बन जाता कि कोई महला कबरे से बाहर नहीं निकलते किस विटामिन की कमी हो जाएगी तो याद रखेंगा विटामिन D की इस तरह से बन जाता कि कोई महला हर समय बुर्खे में रहती है तो उसको कोई इस विटामिन की कमी होने की आसंका रहेगी उसमें आसंका जापता है तो याद रखेंगा विटामिन D विटामिन A सरवादिक याद रखेंगे आँखों Crystal के लिए ओउच्छा के लिए किसफे न्याद रखेंगे नवानी तो कंग पाता है और में जि Ga wealthy बीटारामिन कि विटामिन की कमी के कालर सरीर में रख्त फैहने की दसा में धाकपनने की के किया नंद हो जाती है तो वह विटामिन-क के की दसा में ऐसा होता है कि सरीर में धाकपनने के के लिए मंद्य तीमी हो जाती है अनाज के अंकुर में भोजन का कौन सा तत्यु पाया जाता है तो बिटामिन भी पाया जाता है भोजन के क्या कारे है तो इहां पर है इन में से सभी हैं जरी को उड़ जा प्रदी तता सुरच्छा प्रदान करना पूंड प्रोटीन निमलकित मैंसे किस में पाय जाता है तो सोया बीन में पाया जाता है यहाँ पर है प्रोणा वस्ता में कैलसियम की कमी से कौन सी अस्ति रोग हो जाता है तो औस्टो मलेसिया अस्ति रोग हो जाता है संतुलित आहाल में प्रयुक्त मात्रा में विद्दुमान होते हैं तो यहां पर जो राइट आंसर है यह तत्व या प्रोटीन, खनीजलवर, तता विटामिन, बसा, तता कर्वोहाटेड यानि यह सभी तत्व बिद्वान होते हैं बुझपदारतों में बिद्वान उर्जा की मापन की एकाई है तो वो होती है कैलोरी कैलोरी में हम क्या करते हैं उर्जा को मापते हैं गेंगा रोग किस तत्व की कमी से होता है तो वो है आयोटीन की कमी से गेंगा रोग हो जाता है मसालों को आहर में सम्मिलित करने से लाव होता है तो याद रखेंगे मसाले बोजन को सरस्तता स्वादिष्ट बनाते हैं बोजन को पचानी में साह क делает होते हैं हमारी भूंगों सुचारू बनाते हैं इसलिए ये मसालों को जीवन वे रौल है तो इस सबी राइट अंसर हो जाएगे। चलिए मसालों में पुषक तक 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 तो पाये जाता है तो यहां पर राइट अंसर है, वह कौन खूंगनसा प्रोटीन, कर्भो हार्डडाड़, जाता है, तो राइट अंसर हो जागा है, ने सबी भूच पतारतों में पाई जाते हैं ना कि मसालों में अल्कोहल निम लेके तुम ऐसे किस अंगो को सबसे अधिव प्रभावित करता है तो याद रखिएगा जो अल्कोहल है अगर उसका जेबन आप लेते हैं अल्कोहल यानि जेतनी भी आपकी क्या है माधक बदार्थ हैं लेका से बना पलेते हैं तो यहाँ पे ऑप्षिं र्खिन से कोई नहीं है बद आप अप्षिं हो जाएगा येकरत ठीक है क्योंकि यह क्या करते हैं यह लेके को डेमिज करता है अल्कोहल निम लेके तुमें से किस अंगो को सबसे अधिव प्रभावित करता है याद रखी गट जानां पेट में जल होना है पाचन किरिया का अस्त जैस्त हो जाना है ऑसा सब्सक्या रखजा है सफेद नमख में रखे सब्सक्राइब में पर नृविक स॥िक सोडियम क्या है सफेद नमक या फिर क्या है सफेद नमक में पाई जाने वाला पोशक तत्व है सोडियम की मतरा सफेद नमक में पाई जाते है विस्ट तमा को निसेद दिवस का मनाया चाता है तो वह 31 माई को मनाया चाता है पसीना किस अंग द्वारा निकलता है तो पसीना तच्छा के द्वारा निकलता है तो चा को क्या कहा जाता है उसरजी अंगों की सिर्णी में रखा जाता है मुत्र की सुद्धी सुद्ध किस अंग में होती है तो वब्रक यानि किडिनी में होती है मुत्र की सुद्धी निम्ले के तुमेंसे कौन सा अंग उसरजन तंतर का अंग नहीं है तो याद रखेंगे अमा से क्या है उसरजन तंतर का अंग नहीं है तो अच्छा है फैंपड़े है और ब्रक है एक स्वास्त व्यक्ति के मूत्र में नहीं पाया जाता है तो रखते कड़े काई एक स्वास्त व्यक्ति के मूत्र में नहीं पाया जा सकती है नहीं में लेकित मैंसे कौन सा अंग रखते के हानी कालग पदारतों को च्छान कर अलग करने का कारे करता है तो वह जाता है ब्रक यानि किटिनी इन पर इसी लिए सबसे ज़्यादा लोड रहता है क्योंकि ये क्या करती है एक्षनी की तरह हमारी सरीर को फिल्टर करती रहती है ठेक चानिका रख्त से हानिका रखतार्थ नहीं चाने जाएंगे तब तक हमारा सर्वाइब करना यानि शीवत रहना भी मुस्किल हो जाता है तो ब्रक यानि केड़नी पर सबसे ज़्यादा रिस्पॉंसिल्यूटी रहती है चलिए नेश्ट देखते हैं पर संचर और तंदगा प्रमु का अंग है वो होता है प्रमु का अंग की बात की जाए तो याद रखेगा है क्योंकि इसके पंप ना करने से इसके ना दड़कने से विक्तिकी मृतिव हो जाते है बना है तो है ब रख्त थक्त कोने करता है जूँन कई प्रोटीन है डखत का धक बनाने वाली टोटीन है तो यहाँ पर है फाइब्रो थातरे जाए नो जाती जाती है फाईरो याद रख्त का कौन सा बिसके शहायक होता है तो प्लेस क्या करती है रख्त-जहित्जमंद प्रो कौन पहुंचाता है तो हीमोगलोविन पहुंचाती है मनुश के शरीर में फैंपड़ों की जंग्या होती है तो याद रखेंगे दो होती है शरीर का कौन सा अंग स्वसन के रिया औरक्त सुद्धी दौनों कारे करता है तो याद रखें फैंपड़ा करते हैं मनुश की स्वा करके कुशिकाओं में कौन पहुचाता है तो हीमो गिरूविन पहुचाती है रुदिर की शुद्धी किस अंग में होती है तो फैंपड़ों में होती है किंदर का Tant के भाग हैं तो यहां पर यात रखेंगे के अंद्र का Tant पर दिये का Tant और Și त फिर ये 세상 सब्दों के नहीं पर रती है इस दोस्त को क्या कहते हैं इसको क्या कर रही है मेच पर रिखी बस्तु को नहीं पड़पारी स्यामपट की बस्तु को पड़पारी हमारे सरीर में ग्यान की प्राप्ति किस माध्यम से होती है तो यहां पर इशनायू के माध्यम से होती है क्योंकि ये सेंस हमें प्रदान करता कान की अर्द चंदाकार नलियों के क्या कारे हैं तो सरीर का संदुलन बनाना ये क्या करती हैं सरीर का संदुलन बनाती है नलिका विहिन ग्रंथियां कौन सी है तो पियूस ग्रंथि क्या है नलिका विहिन ग्रंथि है इस तरह से भी आजगता पियूस ग्रंथि है तो याद रखिये गार नलिका विहिन ग्रंथि पुरुस प्रजनन तंत्र का अंग नहीं है तो गुर्दे ब्रेसर शुक्रा यहां प बंधता के लिए जिम्मिदार कौन जिम्मिदार हो सकता है तो इस तरी ओपरुस दौनों हो सकते हैं नेश कोशन ब्यायाम का सरीर पर क्या प्रभाब पड़ता है तो सरी स्वस्त बनता है समुचित विकास करना एवं किर्यासील बनाना होता है सरीर के विकारों को दूर करना होता है हो प्योग सभी है यहां पै चलि व्यक्ति गपत्त स्वास्त के लिए बचना चाहिए तो किससे जब हम चाहते हैं कि हम खुद स्वस्त रहे तो मादग दरफी पतार्तों के सेवन से हमें बचुना चाहिए ऴिस्राम का सरवुत्तम उपाई है नीद लेना क्योंकि आप प्रॉपर नीद लेते हैं तो इसे अच्छा विस्राम कोई है नई बैयाम से हम बन सकते हैं स्वस्त तता किरी असेल क्योंकि स्वस्त तो रहते हैं साथ में हम एक्टिव भी बन जाते हैं बैयाम से तो आज की शरंकला में बस इतना ही नेट सेशन में फिर मिलेंगे तक तक में धन्यबाद, बंदे मातरम, जैहिन ये पीडियाफ आपको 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 आपको